बालों को लंबा और घना करने के लिए बारह रामबाण उपाय ज़रूर सुने। एक, बालों को लंबा घना करने और उनको झड़ने से रोकने के लिए एक चम्मच मेथी दाना और एक चम्मच कलौंजी को एक कंटेनर में या फिर एक बोतल में डालें। फिर इसमें नारियल तेल, बादाम का तेल, तिल का तेल और ऑलिव ऑयल डालें और इसको दो दिन के लिए धूप में रखें। फिर इसको हफ्ते में दो बार अपने बालों की जड़ों में रुई की सहायता से लगाएं और हल्की हल्की हाथों से मालिश करें। ध्यान रहे इसको कॉटन की सहायता से ही अपने बालों में लगाएं। इस तेल को लगाने से आपके बाल कभी भी झड़ेंगे नहीं, सफ़ेद नहीं होंगे और इस तेल को लगाने से आपके बाल लंबे होंगे। तो इस तेल को आप लोग बना के ज़रूर रखें और हफ्ते में दो बार इस तेल से मालिश ज़रूर करें। पहले लगाने से पहले हल्का गुनगुना कर लें इस तेल को और फिर रुई की सहायता से अपने बालों की जड़ों में लगाएं, जिससे आपको बहुत फ़ायदा मिलेगा। बाल झड़ेंगे नहीं और ड्राई नहीं होंगे और जो बेजान रूखे सूखे होते हैं वो नहीं होंगे। दो, एक कटोरी में दही लें, उसमें गुड़हल के फूल, गुड़हल के पत्ते, मीठी नीम के पत्ते और आधा नींबू का रस डालें और सबको अच्छे से मिक्स कर लें। उसके बाद में बालों पर लगाएं। ये बहुत ज़्यादा फ़ायदा करेगा, आप ज़रूर ट्राई कीजिए इस पैक को। तीन, नारियल तेल में नींबू डालकर लगाने से भी बालों को बहुत फ़ायदा मिलता है। इससे आपके जो डैंड्रफ है वो नहीं होगा। चार, प्याज को पीसकर उसका दो चम्मच रस निकालकर बालों की जड़ों में लगाएं। इससे बाल झड़ना बंद हो जाएंगे और शाइनी भी बनेंगे। पाँच, आंवले का मुरब्बा खाएं। आंवले आप चाहे तो कच्चे खाएं या फिर मुरब्बा खा लें या फिर कैंडी खा लें, जो भी। आंवले रोज़ खाने चाहिए, इससे आपके बाल सफ़ेद नहीं होंगे और झड़ेंगे भी नहीं। आंवले का तेल आप घर पर बनाकर बालों पर लगाएं, ये बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद है। नंबर छः, एलोवेरा का सेवन करने से भी बालों को पोषण मिलता है और इससे बाल घने और मुलायम होते हैं, इसलिए एलोवेरा अपनी डाइट में ज़रूर शामिल करें। एलोवेरा का जूस पी लें, जूस ना पिएं तो एलोवेरा को जो ताज़ा जो घरों में लगा होता है एलोवेरा, उसका गूदा निकाल के और आटे में डाल के आटा लगा के रोटी बना के खाएं या फिर सब्जी बना लें, जैसे भी खाएं, पर एलोवेरा रोज़ अपनी डाइट में शामिल ज़रूर करें। सात, रीठा और आंवला को मिक्स करके अपने बालों में लगाएं, इससे बालों को पोषण मिलेगा। आठ, दाना मेथी को रात में भिगो दें और सुबह इसका पेस्ट बना लें और इसको दही के साथ मिक्स करके लगाएं। ऐसा करने से बालों को बहुत ज़्यादा अच्छे फ़ायदे मिलेंगे।
नंबर नौ, आलू में विटामिन ए, बी और सी का भंडार होता है, इसलिए बाल धोने से पहले आधा घंटा पहले आलू के रस को बालों पर लगाएँ और फिर धो लें। नंबर दस, ध्यान रहे जब भी आप अपने बालों पर तेल लगाएँ, तेल को हल्का गुनगुना करें, फिर रुई की सहायता से बालों की जड़ों पर लगाएँ और हल्के हल्के हाथों से मालिश करें। नंबर ग्यारह नंबर ग्यारह, बादाम के तेल में विटामिन ई की कैप्सूल डालकर बालों की जड़ों में लगाएँ, बालों का झड़ना रुक जाएगा। नंबर बारह, बालों को लंबा और घना करने के लिए हफ्ते में दो बार खट्टी छाछ में मुल्तानी मिट्टी डालकर बालों पर ज़रूर लगाएं। हमारी यह वीडियो आपको कैसी लगी? अगर अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक शेयर कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। धन्यवाद।